अस्सालाम अलेकम वेल्कम टू माई चैनल उमीद करती हैं आप सब खायरे से होंगे आज मैलाई हों कुटावा गोश हरी मिट्षी कर बिस्मिल्ला रह्मरें चलब हम शुरू करते हैं पाव की लोग गोश लेली देखिए मैं अच्छे से दो के रकली से बहुत अच्छे से बनता है बहुत ही मज़ेदार बनता है गोश यह देखिए थोड़ी सी कोतमीर पुदीना और हरे मिट्ष ली 10 से 12 हरे मिट्ष लेली अध्रेकलेशन का पेश एक डली मीडियम कलर की काटका रख ली प्यास की डली लांग ली दालचीनी ली और काली मिर्च दो इलेची दालचीनी सा जीरा नमक तो टेस्ट के साब से लेना चाहिए आपको हल्दी लेली यह सोब लेकर रख लेंगी अपन जरूर मुझे सब्क्राइब कीजिए मेरे चैनल को मैं चैनल को जरूर लाइक कीजिए और मेरे चैनल को जरूर आगे तक लेकी जाए आप नहीं हैं तो जरूर सब्क्राइब कीजिए मेरे चैनल को देखिए हम इसे ग्रैंड कर लोंगी जाल लोगी इसमें मैं गोश दाल लोगी देखिए हरे मिर्ची को मैं अच्छे से कठोरे में पानी जादा दाल कर हरे मिर्ची कोतमेर पुदीना दो लोगी धो कर जार में दाल लोगी दीखिए ऐसा दोना चाहिए कुछ भी मठी कुछ भी रहा तो निकल जाता है अच्छे से साफ दो ले जाता है अब मैं इसमें दालूँगी अद्रलेसन का पेस्ट बड़े चमज से लीती एक चमज में एक डली में प्यास के खाट कर रखी थी वह भी दाल लूँगी और इसमें काले मिर्ज पाउडर बनाने के लिए अलग से नहीं इसमें पाउडर बन जाता है इसलिए इसमें दालूँगी दो लेची दाल चीनि साजिरा और काले मिर्ज के दाने जो बीना पीसे रहे नमक तो आ देखी ग्रैन हो गया देखीं कितने डिस् Kitty से हो गया ग्रैंड कितना green green लग रहा है न ऄ्दिरिए नहीं पड़ती इसलिए काले मिर्च पर दालना चाहिए इसमें अब मैं इक पैन लोगी उसमें दालों की चार में दालकर देखिये सिरिए एक गलास पाणी दाल लुए जा दाल चीनी बाद में उपर से दाली कि तेजपान आता है उसे जो नमक रखी थी वह भी दाल लूँगी हल्दी भी दाल लूँगी एक चमच छोटे चमच से और तेल जादा दालना चाहिए इसमें तलने के लिए अच्छा रहे था है ये पली से में तीन पली तेल दाली दालने के लिए अच्छा तले चाता है और कड़ाग भी तले चाता देल से भी इख ह्या है अच्छे देखीह, माशाला राक इतना अच्छा लगा जा आभी इसे मनेमात देखिए ऎतना अच्छा लगेंगा और ये देखिए आप भी बनाईए आप भी ट्रै किजिए घर में बहुत अच्छा लगता है ये खाने में अब नहीं है तो जरूर मुझे सब्क्राइब किजिए देखिए माशाला कितना अच्छा लग रहा है देखिए अब इसे अब मैं इसे 20-25 मिनीट के लिए रखूँगी देखिए माशाला कितना अच्छा लग रहे है 20-25 मिनीट के बाद ऐसा बना देखिए देखिए टायम जदा लगता है इसको बनने के लिए ज्यादा पानी नहीं दालना चाहिए एकी ग्लास दालना चाहिए इसमें पानी गोश भी कल जाता है और अच्छे से बन भी जाता है देखें इसको अच्छे से हिलाना चाहिए इस तेल में तलना चाहिए गोश को देखें कितने अच्छे से बन गया है देख्या सहिलाना चाहिए चमची से अशा सहिलाकर अशा से तलना चाहिए मेडियम में देख्ये बनकर रेसिपी तयार हो चुकी माशाला कितना चाह लग रहा है ना देख्ये माशाला आप भी घर में ट्राइ कीजिए बनाने के लिए जरूर मुझे दुआ में याद रखिए जरूर मेरे चैनल को सब्क्राइब कीजिए दीखिए सर्फकरी में निकान ली एक प्लेट में दीखिए इसके उपर में रखिए प्यास और पूदीना ये दाल कर खाने से बहुत ही अच्छी लगती है ये रेसिपी देखिए आप भी घर में ट्राइ कीजिए बनाईए और मुझे दुआओ में जरूर याद रखिए मे